Welcome back to my channel, this is Khushboo and आज की इस वीडियो में हम नवंबर मंथ के Current affairs कवर करेंगे। इस एक ही वीडियो में हम पूरे मंथ के Current affairs कवर करेंगे। So let's begin. सबसे पहले तो state news. The first news is India के first chief of defence staff general Bipin Rawat ji का पंचलोहा बस्ट इंस्टॉल किया जाएगा न्यू दिल्ली में। ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इंडिया के first chief of defence staff थे। एंड आपके लिए एक क्वेश्चन है कि इंडिया के current chief of defence staff कौन है? आपको वो क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। The next news is Mudumalai tiger reserve जो कि तमिलनाडु में है, वहाँ पे एक इन्वेजिव स्पीशीज देखी गई है जिसका नाम है सेना स्पेक्टाबिलिस, जो कि एक एग्जॉटिक ट्री है। ये काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि इस एग्जॉटिक ट्री ने अराउंड ट्वेल्व हंड्रेड हेक्टेयर्स में इसने स्प्रेड कर लिया है अपने आप को, तो काफ़ी टाइम से न्यूज़ में था। आपको पता होना चाहिए कि जो मुदुमलाई टाइगर रिजर्व है ये कौन से स्टेट में है और वहाँ पे कौन सी इन्वेजिव स्पीशीज थी जिसका स्प्रेड हुआ है, तो उसका नाम है सेना स्पेक्टाबिलिस, जो कि एक एग्जॉटिक ट्री था। The next one is again very important news. So Karnataka ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि कर्नाटका अपनी स्टेट में सभी schools and pre university colleges में मेडिटेशन इंट्रोड्यूस करेगा सभी स्टूडेंट्स के लिए। और ये जो मेडिटेशन है इनिशियली टेन मिनट्स के लिए इंट्रोड्यूस की जाएगी। तो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि uh, कई बार जनरली ऐसे ही पूछ लिया जाता है कि किस स्टेट ने ऐसा डिसीजन लिया है। नेक्स्ट is U P के मथुरा वृंदावन ने एम किया है कि by the year of twenty twenty four ये कार्बन न्यूट्रल टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनेगा। मथुरा वृंदावन काफ़ी फेमस है इंडिया में क्योंकि ये लॉर्ड कृष्णा से रिलेटेड है, काफ़ी टूरिस्ट वहाँ पे विजिट करते हैं। तो इन्होंने अनाउंस किया है कि by the year of twenty twenty four it will become a carbon neutral tourist destination. यहाँ पे ई व्हीकल्स को प्रमोट किया जाएगा और विद टाइम इन्होंने ये भी अनाउंस किया है कि वहाँ पे पेट्रोल और जो डीजल व्हीकल्स हैं ये कुछ एरिया में बैन किए जाएंगे। The next one is Nagaland में फर्स्ट एवियन डॉक्यूमेंटेशन एक्सरसाइज चल रही है और इस एक्सरसाइज में आमूर फाल्कॉन्स के बियॉन्ड भी और बर्ड्स को इंक्लूड किया गया है। न्यूज़ डिटेल में वीकली करंट अफेयर्स में डिस्कस भी की थी, तो यहाँ पे हम क्विक रिवीजन कर रहे हैं उस चीज़ की। The next is North India का फर्स्ट डेटा सेंटर सेटअप होगा कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये नॉर्थ इंडिया का फर्स्ट डेटा सेंटर होगा। The next is again very important news क्योंकि ये जो अनाउंसमेंट है, ये जो ये जो डिक्लेरेशन है, ये honourable prime minister of India mister Narendra Modi ji ने की है। तो नरेंद्र मोदी जी ने राजस्थान के बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के मानगढ़ धाम को नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया है। The next important news is North India का first hyper scale data centre जिसका नाम है योटा योटा डी वन, ये कहाँ पे इनॉग्रेट होगा? ग्रेटर नोएडा में, जो कि यू पी में है। The next one is Bihar के chief minister mister Nitish Kumar ji ने एक नई स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम है हर घर गंगा जल स्कीम। इस स्कीम के under piped Ganga water supply किया जाएगा हर हाउस होल्ड को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, it is first of kind scheme जो कि बिहार में लॉन्च हुई है। तो आपको ये पॉइंट्स याद रखने हैं। The next one is Bengaluru metro rail corporation ने व्हाट्सएप के साथ पार्टनरशिप की है और Namma WhatsApp chatbot based Q R ticketing service launch की है। तो अभी जो भी पैसेंजर्स हैं वो WhatsApp chatbot based Q R ticketing service के थ्रू टिकट्स अवेल कर सकते हैं। The next one is India में fifty third tiger reserve notify हुआ है जिसका नाम है रानीपुर टाइगर रिजर्व और ये उत्तर प्रदेश में है। अगर हम यू पी की बात करें तो यू पी में ये फोर्थ टाइगर रिजर्व होगा। Next one is Arunachal Pradesh में फिश म्यूजियम इनॉग्रेट होगा और ये नॉर्थ इंडिया में फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड होगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में जो भी हैपनिंग्स होती हैं तो वो बहुत कॉमनली क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं exams में। तो आपको ये याद रखना है कि अरुणाचल प्रदेश में फिश म्यूजियम इनॉग्रेट होगा। नेक्स्ट, वेस्ट बंगाल को लक्ष्मीर भंदर स्कीम के लिए स्कॉच अवार्ड मिला है और ये scheme women and child development category के अंडर थी। Next is Indian Post Payment Bank ने first floating financial literacy camp of India conduct किया है जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में। काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्योंकि ये first floating financial literacy cup camp था इंडिया का। तो The next one is Haryana में जल्दी ही ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर लॉन्च किया जाएगा। तो आपको याद रखना है कि ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर कौन से स्टेट में लॉन्च होने वाला है। The next is very important news. So world का वर्ल्ड का टॉलेस्ट स्टैचू लॉर्ड शिवा का राजस्थान के नाथ द्वारा में अनवील हुआ है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्टैचू है और ये राजस्थान के नाथ द्वारा में लॉन्च किया गया है, प्लेस किया गया है। The next is Himachal Pradesh में वर्ल्ड का हाईएस्ट पोलिंग बूथ सेटअप हुआ है, उसका नाम है Tashigang. The next one is International Film Festival of India, जिसका फिफ्टी थर्ड एडिशन हुआ है रिसेंटली गोवा में। नेक्स्ट is Madhya Pradesh ने डिसाइड किया है कि it will implement PESA Act in the state. So PESA Act की फुल फॉर्म है Panchayat extension to scheduled areas. काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो आपको ये याद रखना है कि जो भी अभी स्टेट्स थे पीसा एक्ट जिनमें इम्प्लीमेंट हुआ होता था उसमें एक और एडिशन हो गई है Madhya Pradesh. Next is Asian Development Bank ने चार सौ मिलियन डॉलर लोन अप्रूव किया है और ये महाराष्ट्र को दिया जाएगा। महाराष्ट्र में इन इस लोन का यूज होगा पाँच हज़ार इलेक्ट्रिक बसेस इंट्रोड्यूस करने के लिए स्टेट में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसी एग्जांपल्स आप अपने मेंस में या फिर एसेज में या कोई भी सब्जेक्टिव आप आंसर लिखते हो वहाँ पे भी कोट कर सकते हो। The next one is again important news. So India का first hydrogen fuel cell catamaran vessel build किया जाएगा और इसके लिए एग्रीमेंट हुआ है Cochin Shipyard Limited and I W A I के बीच में, और ये जो वेसल है ये वाराणसी में इस्टेब्लिश की जाएगी। The next is Reliance Industries Limited को इंडिया का first multi modal logistics park बनाने के लिए प्रोजेक्ट अप्रूव किया गया है, उनको अवार्ड दिया अवार्ड किया गया है। सो, ये जो लॉजिस्टिक्स पार्क है ये तमिलनाडु के चेन्नई में इस्टेब्लिश किया जाएगा। The next one is Amur Falcon Festival का सेवेंथ एडिशन सेलिब्रेट किया है रिसेंटली मणिपुर के इम्फाल में। ये वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट फ्लाइंग माइग्रेटरी बर्ड है। जो अमूर फाल्कन है वो वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट फ्लाइंग माइग्रेटरी बर्ड है।
आपको इन दोनों न्यूज़ में कंफ्यूज नहीं होना, ये मणिपुर के इम्फाल की न्यूज़ है और अभी प्रीवियस हमने एक न्यूज़ कवर की थी जहां पे हमने डिस्कस किया था कि नागालैंड में फर्स्ट एवियन डॉक्यूमेंटेशन एक्सरसाइज होगी जिसमें अमूर फाल्कन्स के अलावा और बर्ड्स को भी इंक्लूड किया जाएगा। सो, ये जो एवियन डॉक्यूमेंटेशन है ये नागालैंड में होगी और जो ये अमूर फाल्कन फेस्टिवल का सेवेंथ एडिशन सेलिब्रेट हुआ है ये मणिपुर के इम्फाल में हुआ है। नेक्स्ट is Uttarakhand में Indo U S joint military training हुई है जिसका नाम है युद्ध अभ्यास exercise. The next is again important news. So जो एजुकेशनली बैकवर्ड मेवात रीजन है राजस्थान का, वहाँ पे फर्स्ट प्राइवेट यूनिवर्सिटी सेटअप की जाएगी मेवात रीजन के लिए। कहाँ पे? अलवर रीजन में। नेक्स्ट is West Bengal के गवर्नर अपॉइंट हुए हैं doctor C V Anand Bose. Next is again important news क्योंकि ये नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड है। सो, अरुणाचल प्रदेश में वर्ल्ड का फर्स्ट वैक्सीन डिलीवरी जो एनिमल हस्बेंड्री के लिए ऑर्गेनाइज किया गया है, किसके द्वारा किया गया है ये? टेक ईगल के द्वारा। नेक्स्ट is Andaman ने फर्स्ट टाइम जी I tag के लिए अप्लाई किया है और ये किस प्रोडक्ट के लिए अप्लाई किया है? निकोबारी होडी के लिए। हमने ये वीकली करंट अफेयर्स में डिस्कस किया था, विद पिक्चर हमने ये देखा था कि निकोबारी होडी क्या है और इसकी क्या इम्पोर्टेंस है जिसकी वजह से अंडमान ने जी I tag के लिए अप्लाई किया है। नेक्स्ट is Orissa के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में जो second world war era air strip है अमरदा रोड, वहां पे सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के उड़ान स्कीम के अंडर एयरपोर्ट बनाया जाएगा और और जो ये एयर स्ट्रिप का रनवे होगा ये एशिया का लॉन्गेस्ट होगा। Next is again important news. So Arunachal Pradesh का फर्स्ट ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट जिसका नाम है डोनी पोलो एयरपोर्ट, ये honourable prime minister Narendra Modi ji के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है। और अगर हम इस स्टेट की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश का ये थर्ड एयरपोर्ट होगा। Next one is again very very important news क्योंकि जो टाइगर्स हैं ये काफ़ी टाइम से न्यूज़ में चल रहे हैं, तो इस बार हम रॉयल बंगाल टाइगर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। रॉयल बंगाल टाइगर्स की आंध्र प्रदेश में पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है और यहाँ पे दो टाइगर रिजर्व्स हैं जिनमें इनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है। The first one is Nagarjuna Sagar Srisailam tiger reserve. यहाँ पे अभी इंक्रीज होके टाइगर्स का काउंट तिहत्तर हो गया है और दो टाइगर हुए अभी जो काउंट किए गए हैं पापीकोंडा नेशनल पार्क में। सो, कई बार ये ऐसे ही पूछ लिया जाता है कि नागार्जुन सागर श्रीसाइलम टाइगर रिजर्व कहाँ पे है या फिर पापीकोंडा नेशनल पार्क कहाँ पे है। तो आपको ये भी याद रखना है और ये भी याद रखना है कि रॉयल बंगाल टाइगर्स का काउंट कितना हो गया है और ये किन स्टेट्स में इंक्रीज हुई है इनकी पॉपुलेशन, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस मल्टीपल स्टेटमेंट्स के फॉर्म में भी पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट is Maharashtra ने अपनी स्टेट में सभी डिग्री कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए ये मैंडेटरी किया है कि जो भी स्टूडेंट्स अबव एटीन इयर्स हैं उनके लिए वोटर रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है। तो आपको याद रखना है कि ऐसा डिसीजन कौन से स्टेट में लिया गया है। Next are international news. So the first is China ने तियानगोंग स्पेस स्टेशन से मेंगटियन नाम का एक मॉड्यूल लॉन्च किया है। ये तियांगोंग स्पेस स्टेशन का थर्ड एंड फाइनल मॉड्यूल है। तो आपको पता होना चाहिए कि मेंगटियन जो मॉड्यूल है किस कंट्री का है और तियांगोंग स्पेस स्टेशन किस कंट्री का है। The next one is recently Egypt में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का ट्वेंटी सेवेंथ एडिशन हुआ है और यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस की क्लाइमेट मीट हुई है। इसको हमने डिटेल में डिस्कस भी किया था कि इस मीट के ड्यूरिंग क्या क्या इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए गए हैं, इंडिया ने क्या क्या अपना प्रपोजल रखा है, तो सभी हमने वीकली करंट अफेयर्स में डिटेल में डिस्कस भी किया था। नेक्स्ट is जो रिनाउंड कार्नेटिक वोकलिस्ट हैं अरुणा साईराम जी, उनको French highest civilian order award दिया गया है जिसका नाम है Chevalier d'Ordre des Arts et des. I am sorry if I am pronouncing it wrong. So आपको ये याद रखना है कि फ्रेंच हाईएस्ट सिविलियन ऑर्डर ये जो नाम है ये किनको दिया गया है, अरुणा साईराम जी को, और ये किस फील्ड में है, ये कार्नेटिक वोकलिस्ट हैं। नेक्स्ट is Twitter, जो कि एक सोशल प्लेटफॉर्म है, इसको इलॉन मस्क ने ओन किया है और जब से इन्होंने ओन किया है इन्होंने काफ़ी चेंजेस भी इंट्रोड्यूस किए हैं। हमने अपने चैनल पे एक शॉर्ट वीडियो में डिस्कस भी किया था, अगर आपने वो नहीं देखी मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वो ज़रूर देखो। और उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्होंने चेंजेस किए हैं, कई बार exams में पूछ लिए जाते हैं वो।
Next is C O P twenty seven के टाइम यूरोपियन यूनियन ने एक प्रपोजल रखा था कार्बन टैक्स नाम का। सो यूरोपियन यूनियन ने प्रपोज किया था कि कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म के अंडर हम उन प्रोडक्ट्स पे टैक्स लगाएं जो कि एक्सट्रीमली कार्बन इंटेंसिव हैं with effect from twenty twenty six. लेकिन इंडिया एंड कुछ और कंट्रीज ने इसका आ, इसका अपोज किया है, इन्होंने इस चीज़ के लिए अग्री नहीं किया है। लेकिन कई बार डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि कार्बन टैक्स किस रिलेटेड है, तो आपको ये पता होना चाहिए। Next is again very important news, क्योंकि ये भी फर्स्ट टाइम हुआ है कि जोधपुर से सिक्स मारवाड़ी हॉर्सेस को बांग्लादेश में एक्सपोर्ट किया गया है और ये बांग नेक्स्ट is Mahatma Gandhi ji का बस्ट इंस्टॉल होगा यूनाइटेड नेशन हेडक्वार्टर्स में, जो कि है न्यूयॉर्क में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसको भी हम डिटेल में वीकली करंट अफेयर्स में डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट is sites की nineteenth conference of parties Panama में होगी। साइट्स की फुल फॉर्म है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora, जो कि ग्लोबल एग्रीमेंट है गवर्नमेंट्स के अमंग, जो भी स्पीशीज अंडर थ्रेट हैं उनके इंटरनेशनल ट्रेड को रेगुलेट करना या फिर बैन करना। तो इसकी नाइनटीन्थ सी ओ पी होगी पनामा में। Next is again very important news. So ASEAN जो कि साउथ एशियन कंट्रीज की एसोसिएशन है, उन्होंने इन प्रिंसिपल अग्री किया है कि वो ईस्ट तैमूर को इलेवेंथ मेंबर की तरह एडमिट करेंगे। सो, अगर हम आसियान की बात करें, ये थाईलैंड में नाइनटीन सिक्सटी सेवन में सेटअप किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये भी। Then next is जो इंग्लिश चैनल है वहाँ पे स्मॉल बोट्स में जो लोग क्रॉस करते हैं इलीगली, उस चीज़ को कर्ब करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए फ्रांस एंड यू के ने एग्रीमेंट साइन किया है। नेक्स्ट is U S A ने रिसेंटली अपनी करेंटी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट में से India, Italy, Mexico, Thailand and Vietnam को रिमूव किया है। इसके बारे में भी हमने डिटेल में वीकली करंट अफेयर्स में डिस्कस किया था कि ये क्या होता है और इसका क्या इम्पैक्ट होगा। नेक्स्ट is Slovenia की फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट बनी है जिनका नाम है नताशा पर्क मुसार। आपको ये याद रखना है because she is the first female president Slovenia की।
नेक्स्ट is जो G seven नेशंस हैं, ये भी काफ़ी टाइम से न्यूज़ में चल रही हैं। इन्होंने C O P twenty seven में ग्लोबल शील्ड नाम का प्लान लॉन्च किया है। ये इंश्योरेंस के साथ रिलेटेड है। आपको याद रखना है कि ग्लोबल शील्ड नाम का प्लान किसने लॉन्च किया है, G seven ने। और हमने एक वीडियो में डिटेल में ये भी डिस्कस किया था कि G seven में कौन कौन मेंबर्स हैं और उनको कैसे याद रखना है। अगर आपने वो भी नहीं देखी, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। नेक्स्ट is recently नवंबर में G twenty की सेवनटीन्थ समिट हुई है इंडोनेशिया के बाली में, जिसका थीम था रिकवर टुगेदर स्ट्रॉन्गर टुगेदर। आपको पता ही होगा कि G twenty की प्रेसिडेंसी अभी फर्स्ट दिसंबर को इंडिया के पास आ जाएगी। सो, India की G twenty presidency का थीम होगा one earth one family one future. Next is NASA ने मेगा मून रॉकेट लॉन्च किया है और इसके साथ उन्होंने अपना नया स्पेसशिप प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है आर्टेमिस। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि आर्टेमिस किसका प्रोग्राम है, नासा का। नेक्स्ट is United Nations ने स्टेटमेंट दी है कि नेक्स्ट ईयर इंडिया चाइना को भी सरपास कर लेगा and it will become world का most populous country in twenty twenty three. और वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है it has already crossed eight billion mark. काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट is जो इजिप्ट में C O P twenty seven हुई है उसके साइड लाइंस में इंडिया एंड स्वीडन ने jointly lead I T summit host की थी। तो आपको पता होना चाहिए कि lead I T summit twenty twenty two के लिए किन किन कंट्रीज ने जॉइंटली होस्ट की थी। The next is again C O P twenty seven में इंडिया ने जो न्यूली लॉन्च्ड मैक है, जिसकी फुल फॉर्म है मैनग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट, वो ज्वाइन किया है। तो इंडिया भी अभी मैक का मेंबर बना है जिसकी फुल फॉर्म है mangrove alliance for climate. Next is again extremely important news. So जो C O P twenty seven हुई थी इजिप्ट में, वहाँ पे जो डेलीगेट्स थे उन्होंने अग्री किया है कि वो loss and damage fund establish करेंगे। जो भी मोस्ट वल्नरेबल कंट्रीज हैं क्लाइमेट लिंक्ड डिजास्टर्स के रिगार्डिंग, उनको कंपनसेट करने के लिए। और इसके रिगार्डिंग ट्रांजिशनल कमेटी बनाई जाएगी जो कि लॉस एंड डैमेज फंड को अडॉप्ट करने के लिए ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जो नेक्स्ट सी ओ पी होगी यू ए ई में, वहाँ पे रिकमेंडेशंस भी देगी। तो आपको यहाँ पे एक और पॉइंट इंपॉर्टेंट याद रखना है कि नेक्स्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का ट्वेंटी एट्थ एडिशन कहाँ पे होगा, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में।
Next is again very important news. So world की वर्ल्ड की longest gas supply deal sign हुई है कतर एंड चाइना में। इसके बारे में भी हम detail already weekly current affairs में डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट is U A E ने अभी अनाउंस किया है कि यू ए ई में एंट्री और एग्जिट दोनों ही बैन होगी ऐसे लोगों के लिए जिनके पासपोर्ट्स में सिंगल नेम है। That means उनके पासपोर्ट में उनके नाम में साथ में सरनेम नहीं लिखा हुआ। नेक्स्ट is India में अभी जो फर्टिलाइजर्स के टॉप सप्लायर हैं वो रशिया बन गए हैं इस फिस्कल ईयर के फर्स्ट सिक्स मंथ्स के लिए, सिक्स मंथ्स में। सो इनिशियली ये चाइना था, अभी रशिया ने चाइना को रिप्लेस करके फर्स्ट पोजीशन ग्रैब कर ली है। Next are important awards and launches जो भी नवंबर के मंथ में हुए हैं। सो, प्रथम जो कि एक आ, काफ़ी फेमस एन जी ओ है, उनको Indira Gandhi prize for peace arm disarmament and development मिला है for the year of twenty twenty one. इस एन जी ओ को आ, ये अवार्ड मिला है for its work in education sector. Next is जो I F F I Goa में रिसेंटली हुआ है, वहाँ पे Spanish film maker Carlos Saura ji को Satyajit Ray life time achievement award मिला है। The next is जो U S based consulting firm है मॉर्निंग कंसल्ट, वहाँ पे honourable prime minister Narendra Modi ji को वर्ल्ड का मोस्ट पॉपुलर लीडर की तरह वोट किया गया है as per the global leader approval ratings. Next is जो कथक वेटरन उमा शर्मा जी हैं उनको सुमित्रा चरत राम अवार्ड मिला है। इनके बारे में आपको ये भी पता होना चाहिए कि इनको पहले पद्मश्री एंड पद्म भूषण अवार्ड्स भी मिले हुए हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि उमा शर्मा जी किस फील्ड से रिलेटेड हैं, कथक के related. Next is Khalid Javed की जो पैराडाइज ऑफ फूड है उसको J C B prize for literature मिला है for the year twenty twenty two. अगर हम इस बुक की बात करें तो इन जो ओरिजिनली इसका नाम था नीमात खाना, जो कि ट्वेंटी फोर्टीन में पब्लिश की गई थी, और जो the paradise of food है ये इसकी फोर्थ ट्रांसलेशन है जिसको अवार्ड मिला है। Next is the restoration of hundred year old Chhatrapati Shivaji Maharaj in Mumbai has. Next is Brazil के नए प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं जिनका नाम है Luiz Inacio da Silva. The next is Shubhrakant Pandey ji को फिक्की का प्रेसिडेंट बनाया गया है।
Next is again very important news. So जो C S I R National Physical Laboratory के डायरेक्टर हैं प्रोफेसर वेणुगोपाल अचंता जी, उनको member of International Committee for Weight and Measure बनाया गया है और ये सेवेंथ इंडियन है जो इस कमेटी के मेंबर इलेक्ट हुए हैं। Next is again extremely important news. So government ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है एम जी नरेगा की इम्प्लीमेंटेशन को रिव्यू करने के लिए, जिनके हेड होंगे former rural development secretary Amarjeet Sinha. तो आपको ये याद रखना है क्योंकि डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि अमरजीत सिन्हा कमेटी किस रिगार्डिंग गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूट की है, मनरेगा की इम्प्लीमेंटेशन को रिव्यू करने के लिए। The next is NITI Aayog के फुल टाइम मेंबर अपॉइंट किए गए हैं doctor Arvind Virmani. The next is Meta India के नए vice president and head appoint हुए हैं जिनका नाम है Sandhya Devanathan. The next is P F R D A के चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं Suraj Bhan. Next are important index जो कि न्यूज़ में था, इसको हम डिटेल में यहाँ पे भी दोबारा डिस्कस करेंगे क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो, जो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है सी सी पी आई, ये रिसेंटली ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए पब्लिश किया गया है। इसको पब्लिश करती है German Watch, Can International and New Climate Institute और इस इंडेक्स के द्वारा वो क्लाइमेट प्रोटेक्शन परफॉर्मेंस को इवेलुएट करती हैं एंड कंपेयर करती हैं सिक्सटी थ्री कंट्रीज के अमंग। अगर हम इनकी रैंकिंग की बात करें तो इस बार एक यूनिक चीज़ ये थी कि इस बार कोई भी कंट्री को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड प्लेस पे नहीं रखा गया है, डायरेक्टली फोर्थ पोजीशन से स्टार्ट किया गया है। तो फोर्थ रैंक पे है डेनमार्क और फिफ्थ पे है स्वीडन। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया का रैंक है eighth out of sixty three countries और इंडिया जो टॉप टेन एमिटर्स का ग्रुप है उसमें भी टॉप पे है और सेकंड पे है जर्मनी एंड थर्ड पे है जापान। अगर हम इस इंडेक्स की रैंकिंग्स की बात करें तो इसमें वर्स्ट परफॉर्मर्स हैं Iran, Saudi Arabia and Kazakhstan. Saudi Arabia जो है वो जी ट्वेंटी कंट्रीज के अमंग भी ग्रीन हाउस के गैस एमिशंस में हाईएस्ट पर कैपिटा पे पोजीशन रखती है। सो सऊदी अरेबिया ऐसी कंट्री है जो ग्रीन हाउस गैस एमिशंस में भी हाईएस्ट पर कैपिटा में कंट्रीब्यूट कर रही है among the G twenty nations.
Next are some miscellaneous news. So India steel का सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर बन गया है at the global scale. Next is again important news. So India ने अपना first privately developed rocket launch किया है जिसका नाम है विक्रम एस, और ये रॉकेट श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया है। The next is जो चाइना ने ताइवान को दो पांडा गिफ्ट किए थे काफ़ी साल पहले, उनमें से एक तुआन तुआन की डेथ हो गई है। तो आपको याद रखना है कि तुआन तुआन क्या है। कई बार डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि Tuan Tuan is a news and it is in reference to A B C D, आपको चार ऑप्शंस दी जाएंगी। नेक्स्ट is जो इंडो चाइना वॉर की दो आइकॉनिक बैटल्स थी, battle of Walong and battle of Rezang La, उनके सिक्सटीएथ एनिवर्सरी ऑब्जर्व की गई है in the third week of November. So जो बैटल ऑफ वालोंग थी जो ईस्टर्न सेक्टर में हुई थी नवंबर सोलह को नाइनटीन सिक्सटी टू में, और जो बैटल ऑफ रिजांगला थी वो ईस्टर्न लद्दाख में हुई थी नवंबर अठारह नाइनटीन सिक्सटी टू में। नेक्स्ट is government ने आयरन ओर और स्टील को पे एक्सपोर्ट टैक्स को स्क्रैप कर दिया गया है, क्योंकि जो स्टील मेकर्स थे वो काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे थे, क्योंकि इस चीज़ से कॉस्ट में काफ़ी इंक्रीज हो गया था। तो रिसेंटली गवर्नमेंट ने आयरन ओर और स्टील पे एक्सपोर्ट टैक्स को स्क्रैप कर दिया है। Next is I D F C first bank ने इंडिया का डेबिट कार्ड लॉन्च किया है in association with N P C I, और उसका नाम है first A P. Next is sports news. So जो सूर्य कुमार यादव हैं इंडिया के क्रिकेट प्लेयर, ये वर्ल्ड के number one T twenty batter बन गए हैं। तो ये टी ट्वेंटी इनिंग्स में वर्ल्ड के नंबर वन बैटर बन गए हैं। Next is Virat Kohli T twenty world cup history में हाईएस्ट रन स्कोरर बन गए हैं और ये फर्स्ट बैटर हैं हिस्ट्री में जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में फोर थाउजेंड रन्स का मार्क क्रॉस कर लिया है। Next is Virat Kohli and Surya Kumar Yadav, ये आई सी सी ट्वेंटी ट्वेंटी टू की T twenty world cup list में मोस्ट वैल्यूएबल टीम की तरह इनको इंक्लूड किया गया है। Next is badminton men's double final में इंडिया के चिराग शेट्टी एंड सात्विक साईराज रनकी रेड्डी, ये इन्होंने जीते हैं ये। और ये जो फाइनल्स हैं ये पेरिस में फ्रेंच ओपन ट्वेंटी ट्वेंटी टू में हुए थे।
नेक्स्ट is India की under twenty one men's hockey team Johar cup, Sultan of Johor cup जीती है और इन्होंने ऑस्ट्रेलिया की टीम को हराया था फाइनल्स में। और जो ये सुल्तान ऑफ जोहर कप है ये मलेशिया में हुआ था। नेक्स्ट is Spain ने FIFA under seventeen women's world cup जीत लिया है और इन्होंने फाइनल्स में कोलंबिया को डिफीट किया था और ये जो मैच था ये मुंबई में हुआ था। Next is twenty twenty world cup title twenty twenty two England ने जीता है और फाइनल्स में इन्होंने पाकिस्तान को हराया था। ये मैच हुआ था ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में। नेक्स्ट is Neeraj Chopra जो कि इंडिया के जेवलिन थ्रोअर हैं, वो उनको स्विट्जरलैंड ने फ्रेंडशिप एम्बेसडर की ऑफ स्विट्जरलैंड की तरह सिलेक्ट किया है। तो आपको याद रखना है कि who is selected as friendship ambassador of Switzerland, it is Neeraj Chopra. Next is जो इंडिया के table tennis player Sharath Kamal ji हैं, he became the first player from India to get elected in the Athletes Commission of the International Table Tennis Federation. Also, उनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्ना अवार्ड भी इस साल के लिए मिलेगा। नेक्स्ट is Tamil Nadu के जगदीशन ने वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक किया है and he had scored the highest number of individual score in men's list A cricket in Vijay Hazare Trophy. और जो तमिलनाडु है it became first team to breach five hundred mark in list A cricket. दोनों ही फैक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखने हैं। और साथ में आपको ये भी पता होना चाहिए कि विजय हजारे ट्रॉफी है वो किस स्पोर्ट्स के साथ रिलेटेड है। नेक्स्ट is जो फार्मूला वन चैंपियन है मैक्स वर्स्टैपन, उन्होंने F one Abu Dhabi G P twenty twenty two जीता है और उन्होंने ये रिकॉर्ड भी सेट किया है for the most race wins. Next is जो इंग्लैंड की क्रिकेट टीम है ये दो हज़ार पाँच के बाद दो हज़ार बाईस में फर्स्ट टाइम I है इतने सालों बाद, और वहाँ पे इनकी टेस्ट सीरीज होने वाली है क्रिकेट की। Next is obituaries. सो सबसे पहले तो जो तब्बासुम थी, वेटरन एक्टर थी, she passed away. उनको चाइल्ड आर्टिस्ट की तरह भी जाना जाता है काफ़ी हिंदी क्लासिक्स में, और साथ में जो दूरदर्शन का शो था फूल खिले हैं गुलशन गुलशन, ये उनकी होस्ट भी रही हैं। Next is former Indian ambassador Apsara Beuria ji passed away. वो उड़िया स्टडीज एंड रिसर्च के चेयरमैन भी रही हैं।
Next is India के former basketball captain Ghulam Abbas Moon Muntasir ji passed away. उन्होंने nineteen sixty nine and nineteen seventy five Asian basketball championship में इंडिया को लीड किया था, इंडिया की बास्केटबॉल टीम को लीड किया था। Next is Telugu actor Sivaram Krishnamurthy ji passed away. उनको भी two thousand two thousand nine में उनको पद्म भूषण अवार्ड मिला था। Next is Tata Steel veteran Jamshed J Irani, जो कि सी आई आई के नेशनल प्रेसिडेंट भी रहे हैं, ही पास्ड अवे और उनको पद्म भूषण अवार्ड भी मिला था टू थाउजेंड सेवन में। Next is Ila Bhan Bhatt passed away. She was SEWA founder, जिनकी फुल फॉर्म है self employed women's activist, and वो जो काफ़ी नेशनल और इंटरनेशनल अवार्ड्स की रेसिपिएंट भी थी, लाइक पद्म भूषण, रमन मैग्सेसे अवार्ड, और ये ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड लीडर थी जिन्होंने इन्फॉर्मे इनफॉर्मल सेक्टर में सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए काफ़ी काम किया है और साउथ एशिया में वुमेन एम्पावरमेंट के लिए भी काफ़ी काम किया है। Next is former West Indies wicket keeper David Murray passed away. Next are the important days of November month. So fourteenth November को हमने नेशनल चिल्ड्रन डे या फिर बाल दिवस सेलिब्रेट किया था। ये इंडिया के first prime minister Jawaharlal Nehru ji की बर्थ एनिवर्सरी होती है। फोर्टीन्थ नवंबर को ही वर्ल्ड डायबिटीज़ डे भी सेलिब्रेट किया जाता है और ट्वेंटी ट्वेंटी टू का थीम था access to diabetes care. Next is international men's day, जो कि नाइनटीन्थ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। इसका ट्वेंटी ट्वेंटी टू का थीम था helping men and boys. Next is world children day. ये नेशनल चिल्ड्रन डे से अलग है। सो, जो वर्ल्ड चिल्ड्रन डे है ये ट्वेंटियथ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और ट्वेंटी ट्वेंटी टू का थीम था inclusion for every child. Next is international day for the elimination of violence against women, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। इसका थीम था unite campaign, unite activism to end violence against women and girls. Next is constitution day of India या फिर संविधान दिवस, जो कि ट्वेंटी सिक्स नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। And this day is celebrated to commemorate the adoption of Constitution of India, which was enacted on twenty-sixth November nineteen forty-nine. Next is National Milk Day, जो कि ट्वेंटी सिक्स्थ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और ये जो इंडिया में वाइट रेवोल्यूशन के फादर हैं वर्गीज कुरियन, उनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है। यहाँ पे बाय मिस्टेक छब्बीस को सोलह लिखा गया, I am sorry for that. आपको ये करेक्ट करना है। National milk day twenty six November को सेलिब्रेट किया जाता है। If you like this video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you in the next video.